सो गर्ल्स, ये जो इमेज आप स्क्रीन पे देख रही हैं ये है हमारा गर्भाशय एंड ये जो दो नलिकाएं आप देख रही हैं ये हैं हमारे फ्लोपियन ट्यूब्स, जो कि पाइप के जैसे बिल्कुल खोखले होते हैं, ठीक है। एंड लास्ट में जो ये आप देख रही हैं ये है हमारा अंडाशय, ठीक है। Hello everyone, welcome to my channel. Guys, आप देख रहे हैं Girl's Talk With Shivi और मैं हूं शिवी। गाइस, आज से मैं अपने इस चैनल पे एक नई सीरीज़ स्टार्ट करने वाली हूँ जिसमें मैं आपके हर एक सवाल का जवाब एक पर्टिकुलर वीडियो बना के देने वाली हूँ। देखिए, जब से मैंने आपके साथ अपनी laparoscopy surgery की स्टोरी शेयर की है, then मैंने आपके साथ शेयर किया है कि now I am six month pregnant, seventh month अभी मेरा स्टार्ट हो चुका है। तो जब से आप लोग के बहुत सारे कमेंट्स आते हैं, बहुत सारी बातें हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप लोग जानना चाहते हैं कि दी laparoscopy surgery क्या होती है, क्यों होती है, कब होती है, कैसे होती है, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं related to pregnancy, related to laparoscopy surgery जो आप लोग जानना चाह रहे हैं। ये तो आप भी मानेंगे कि एक कमेंट्स के थ्रू सब कुछ बता पाना पॉसिबल नहीं हो पाता है। आप जाके मेरे वीडियोस के नीचे देख सकते हैं, जो कमेंट्स आप लोग करते हैं उनका मैं रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करती हूँ, लेकिन यार एक कमेंट में सब कुछ बता पाना मेरे लिए पॉसिबल नहीं हो पाता है। तो इसीलिए मैंने डिसाइड किया है कि आपके हर एक सवाल का जवाब मैं एक पर्टिकुलर वीडियो बना के देने वाली हूँ। इससे मेरे को भी आसानी रहेगी और आप लोग को भी मैं अच्छे से समझा पाऊँगी, अच्छे से बता पाऊँगी कि क्या कैसे सारी चीज़ें अच्छे से मैं क्लियर कर पाऊँगी, ठीक है। सो, जो आज का सवाल है वो है ये कि क्या laparoscopy surgery यानी दूरबीन वाली जांच कराने के बाद माँ बन पाना संभव है या नहीं। देखिए, बहुत से लोगों को इसका आंसर ऑलरेडी पता होगा, लेकिन बहुत सी मेरी सहेलियाँ, मेरी बहनें ऐसी हैं जिनको नहीं पता है, जो मेरे को कमेंट करके पूछती हैं कि दी हमें लेप्रोस्कोपी के लिए बताया है, क्या हमें करानी है, नहीं करानी है, क्या इसके बाद हम प्रेग्नेंट हो पाएंगे या नहीं हो पाएंगे। तो देखिए, इसका सीधा सीधा आंसर है येस, laparoscopy surgery कराने के बाद प्रेगनेंसी संभव है, आप माँ बन सकती हैं। और 80 टू 85% में laparoscopy surgery कराने के बाद लड़कियाँ बहुत जल्दी, बहुत कम टाइम में प्रेग्नेंट हो जाती हैं। कितना टाइम लगता है, मुझे कितना टाइम लगा, ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ। सुबह वाला वीडियो अगर आपने नहीं देखा है तो आप जाके देख सकते हैं, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी या पिन कमेंट में पिन कर दूँगी, ठीक है। तो वो वाला वीडियो देख लीजिएगा, उसमें मैंने आपको इन डिटेल बताया है कि मुझे लेप्रोस्कोपी कराने के बाद कंसीव करने में कितना टाइम लगा था, ओके।
तो देखिए, इसका आंसर है कि हाँ, लेप्रोस्कोपी कराने के बाद आप इजीली प्रेग्नेंट हो सकती हैं। अब मैं आपको थोड़ा सा डिटेल में बताती हूँ कि एक्चुअली होता क्या है, लेप्रोस्कोपी से पहले आप प्रेग्नेंट क्यों नहीं हो पा रही होती हैं और लेप्रोस्कोपी कराने के बाद कैसे आप बहुत जल्दी कंसीव कर जाती हैं। तो गर्ल्स, ये जो इमेज आप स्क्रीन पे देख रही हैं ये है हमारा गर्भाशय एंड ये जो दो नलिकाएं आप देख रही हैं ये हैं हमारे फ्लोपियन ट्यूब्स, जो कि पाइप के जैसे बिल्कुल खोखले होते हैं, ठीक है। एंड लास्ट में जो ये आप देख रही हैं ये है हमारा अंडाशय, ठीक है। हर महीने एक एग रिलीज़ होता है आपके अंडाशय से और वो एग रिलीज़ होने के बाद फ्लोपियन ट्यूब्स के थ्रू होते होते आता है गर्भाशय की ओर और, और फिर जब आप अपने मेल पार्टनर के साथ इंटीमेट होती हैं तो जो आपके मेल पार्टनर का स्पर्म है वो जाके एग से मिल जाता है और तब होता है फर्टिलाइजेशन। इसके बाद आप प्रेग्नेंट होती हैं, ठीक है। ये चीज़ होती है एक नॉर्मल लड़की में, लेकिन अगर आपके फ्लोपियन ट्यूब्स ब्लॉक हैं, ध्यान से सुनिएगा, अगर आपके फ्लोपियन ट्यूब्स ब्लॉक हैं तो आपका एग जो है वो बाहर की तरफ नहीं आ पाएगा और स्पर्म के साथ वो फर्टिलाइज भी नहीं हो पाएगा, तो इसीलिए आप प्रेग्नेंट नहीं हो पाती हैं। तो होता क्या है कि laparoscopy surgery से, दूरबीन वाली जांच से ये जो आपके फ्लोपियन ट्यूब्स हैं अगर ये ब्लॉक हैं तो इनको ओपन करने का काम किया जाता है और लेप्रोस्कोपी से इनको इजीली ओपन कर दिया जाता है। और जब ये ओपन हो जाते हैं तो उसके बाद इजीली आपका जो एग है वो फ्लोपियन ट्यूब से होते होते गर्भाशय की ओर आ जाता है और फिर वो अच्छे से मेल पार्टनर का, जो आपका मेल पार्टनर का स्पर्म है उसके साथ फर्टिलाइज हो जाता है और आप इजीली कंसीव कर सकती हैं। तो I think मैंने आपको अच्छे से सारी चीज़ें क्लियर कर दी हैं, समझा दिया है कैसे अगर आपके ट्यूब ब्लॉक हैं तो प्रेग्नेंट होने में आपको प्रॉब्लम आ सकती है और अगर आपके ट्यूब ओपन हो चुके हैं तो कैसे इजीली आप प्रेग्नेंट हो सकती हैं। तो देखिए, ज़रूरी नहीं है कि आपके दोनों ट्यूब ब्लॉक हों, मे बी आपका एक ट्यूब ब्लॉक हो या फिर हल्का फुल्का जाला आपके ट्यूब्स में आ जाता है। जब मेरी laparoscopy surgery हुई थी तो डॉक्टर ने मेरे को बोला था कि तुम्हारा एक ट्यूब ब्लॉक था एंड एक ट्यूब में हल्का सा जाला आ गया था, तो वो हमने साफ़ कर दिया है। और जैसा कि आप सभी को पता है कि laparoscopy surgery के बाद मैंने इजीली कंसीव कर लिया है, बिना किसी दवाई के, बिना किसी प्रोसीजर के मैंने नेचुरली नॉर्मली कंसीव कर लिया है। I think मैंने सारी चीज़ें अच्छे से क्लियर कर दी हैं कि लेप्रोस्कोपी के बाद प्रेगनेंसी इजीली आप कंसीव कर सकते हैं, ठीक है। आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिए। अगर आपको डॉक्टर ने लेप्रोस्कोपी के लिए बोला है तो प्लीज़ आप लेप्रोस्कोपी कराइए, उसके बाद आप ऐसे ही नेचुरली ट्राई कीजिए, आप डेफिनेटली कंसीव कर जाएंगी, ठीक है।
So girls, I just hope मैंने सारी चीज़ें अच्छे से क्लियर कर दी हैं, लेकिन अगर अभी भी आपका कुछ सवाल है, अभी भी मेरे से कुछ मिस हो रहा हो तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट में पूछिए। पॉसिबल होगा तो मैं कमेंट्स में ज़रूर रिप्लाई करूँगी, अदरवाइज़ अगेन मैं इसके ऊपर एक वीडियो बनाऊँगी जिससे आपको हेल्प हो सके, ठीक है। सो ये था आज का video. I just hope video आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा, आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो एक लाइक कर देना। न्यू है, पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आगे मैं आपके साथ बहुत ही अच्छे अच्छे वीडियो शेयर करने वाली हूँ। एंड गाइस, मैं आपको बताना चाहूँगी मेरा एक ब्लॉग चैनल है शिवी ब्लॉग नेम से, जहाँ पे मैं आपके साथ डेली ब्लॉग शेयर करती हूँ, अपने प्रेगनेंसी से रिलेटेड वीडियो शेयर करती हूँ। सो अगर आपको ब्लॉग्स देखना पसंद है तो आप मेरे ब्लॉग चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, ठीक है। सो मिलती हूँ मैं आपसे एक अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, खुश रहिए, ख्याल रखिए।